सियासत मौका परस्ती का दूसरा नाम है। मौका मिलते ही पाले बदल जाते हैं। पिछले चुनावों में जो Congress को कोस रहे थे वो अब Congress के प्रत्याशी हैं और BJP को ताने देने वाले टिकट के लिए उसी का दामन थाम कर बैठे हैं। Congress और BJP दोनों एक दूसरे के बागियों पर नजर गड़ाए बैठी हैं। तो किस तरह से ये बगावती फॉर्मूला वोट लाएगा इस बार और इसके पीछे का क्या है गणित, ये जानने के लिए देखिए ये पूरा वीडियो लास्ट तक मेरे साथ। नमस्कार, मैं हूं चेतना शर्मा आपके साथ और आप देखना शुरू कर चुके हैं Rajasthan Samvad. तो Rajasthan विधानसभा चुनाव इस बार बेहद दिलचस्प होने वाले हैं। Congress और BJP दोनों ही पार्टियां लगभग एक ही रणनीति पर काम कर रही हैं, एक दूसरे के बागियों को साधने की कोशिश कर रही हैं। ऐसा लग रहा है कि दोनों पार्टियों में टिकट लेने का ये सबसे शॉर्ट फॉर्मूला बन गया है। आपको बता दूं कि Congress अब तक BJP के तीन बागी विधायकों को टिकट दे चुकी है। इनमें विकास चौधरी को किशनगढ़, शोभा रानी कुशवाहा को धौलपुर और सुरेंद्र गोयल को जैतारण से टिकट दिया गया है। और इसके इतर अगर हम बात करें तो विकास चौधरी और शोभा रानी हाल ही में Congress में शामिल हुए थे। साल 2018 के विधानसभा चुनाव में विकास चौधरी किशनगढ़ सीट से BJP प्रत्याशी थे, लेकिन वो चुनाव हार गए थे। यहाँ निर्दलीय सुरेश टांक चुनाव जीते थे और इस बार उनका टिकट कट गया तो Congress में वो शामिल होकर टिकट ले गए। जबकि सुरेंद्र गोयल ने 2018 के विधानसभा चुनाव में अपना टिकट कटने के बाद BJP छोड़ निर्दलीय चुनाव लड़ा था। इन्हें 17,000 से ज्यादा वोट मिले थे और गोयल भाजपा सरकार में मंत्री रहे थे। इस बार Congress ने उन्हें जैतारण से अपना प्रत्याशी घोषित किया है। शोभा रानी कुशवाहा की बात करें तो 2018 के विधानसभा चुनाव में BJP के टिकट पर धौलपुर सीट से ही जीती थी, लेकिन राज्यसभा के चुनाव में उन्होंने BJP के व्हिप का उल्लंघन कर दिया था और Congress प्रत्याशी को वोट किया था। इसके बाद BJP ने उन्हें पार्टी से निकाल दिया था और इस बार वो धौलपुर सीट से Congress की प्रत्याशी बन गई है। इसके अलावा राष्ट्रीय महिला आयोग के अध्यक्ष और पिछले विधानसभा चुनाव में BJP के पीपलदा से उम्मीदवार ममता शर्मा भी Congress में शामिल हो चुकी हैं। वो अपने पुत्र के लिए टिकट मांग रही हैं। वहीं आपको बता दूं कि Congress जिस तिजारा सीट से इमराज खान को टिकट दे रही है, उन्हें इस सीट पर मौजूदा चुनाव के लिए बसपा ने टिकट दिया था। और इसके अलावा अगर साल 2019 की बात करें तो Congress के टिकट पर लोकसभा चुनाव वो लड़े थे और नागौर में मिर्धा परिवार को Congress का अगुवा माना जाता है। हम बात कर रहे हैं ज्योति मिर्धा की और अब ज्योति मिर्धा नागौर सीट से BJP की प्रत्याशी हैं और hanuman beniwal को भी कड़ी टक्कर दे रही हैं। पिछले लोकसभा चुनाव में सीकर से Congress के टिकट पर उन्होंने लड़े थी। BJP के सुमेधानंद से वो हारे। इस बार लक्ष्मणगढ़ से Congress के प्रदेशाध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा के सामने BJP के टिकट पर चुनाव वो लड़ रहे हैं।
2018 में Congress के टिकट पर धौलपुर सीट से चुनाव लड़ रहे थे और इनके रिश्तेदार BJP प्रत्याशी शोभा रानी कुशवाहा ने उन्हें चुनाव हरा दिया था। इस बार धौलपुर सीट से शोभा रानी Congress प्रत्याशी हैं और शिवचरण कुशवाहा BJP के हैं। तो बात करें BJP की, तो BJP की इनकमिंग कॉल लिस्ट में अभी Congress के कई दूसरे लोकसभा प्रत्याशी शामिल हैं और सूत्रों की अगर माने तो करीब पांच सांसद प्रत्याशी BJP के संपर्क में हैं। इनके लिए जल्दी ही टिकटों का ऐलान होगा। तो देखा आपने किस तरह से बगावती सुरों का फायदा उठा रही है BJP और Congress. जैसे ही बगावती सुर अख्तियार होने लगे, वैसे ही इन्होंने अपना ये प्लान सक्सेसफुल बनाने की प्लानिंग कर डाली है। लेकिन अब किसका प्लान सक्सेस होगा और किसका होगा फेल, ये तो जनता जनार्दन जिसको वोट देगी और रिजल्ट आएगा तभी पता चल पाएगा। लेकिन आप जरूर बता सकते हैं आपकी क्या राय है, आपका क्या कहना है इस रिपोर्ट पर और कैसा लगा वीडियो ये भी जरूर बताइएगा। और ऐसे ही और वीडियोस के लिए देखना ना भूलें Rajasthan Samvad. नमस्कार। कौन देखता है अब टीवी? टीवी पर आपको कितनों ने देखा ये कैसे पता चलेगा? घर घर इंटरनेट पहुंचने के बाद अब सब कुछ है डिजिटल।
आपका वीडियो कितनों ने देखा ये हर पल आपको पता चलेगा, इसलिए डिजिटल मीडिया में बनाइए अपनी पहचान।
साढ़े चार करोड़ से ज़्यादा व्यूज़ और तीन लाख सत्ताईस हज़ार से ज़्यादा सब्सक्राइबर वाले Rajasthan के चैनल Rajasthan Samvad पर करवाइए कवरेज।
ज्यादा जानकारी के लिए व्हाट्सएप करें seven double three double nine double zero five four nine पर।